Hello Everyone, मेरा नाम रिया है और आज हम class 12 की बुक Contemporary World Politics का chapter 1 The Cold War Era पढ़ेंगे। सो, जैसे कि स्कूल में आपने देखा होगा कि कभी कभार दो लड़के, दो बदमाश जो होते हैं गुंडे गुंडे, और मूवीज़ में भी देखा होगा, वो बहुत लड़ाई करते हैं, राइट, जो बहुत ज़्यादा ताकतवर होते हैं अपनी पावर को शो करने के लिए। सो, वैसे ही एक बार जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर ख़त्म हो गई थी 1945 के बाद, दो देश, एक था यूएस और दूसरा था यूएसएसआर। यूएसएसआर अब नहीं है, तो फिर आप मैप में उसे ढूंढोगे तो आप कहोगे मिल तो रहा नहीं है, सो वो अब नहीं है। यूएसएसआर की जो फुल फॉर्म है वो है Union of Soviet Socialist Republic. ये कुछ 15 जो आज के देश हैं उनको मिला के था। एंड ये जो दो ग्रुप थे इनकी सोच अलग थी। मतलब एक ग्रुप जो था, ग्रुप इन द सेंस एक जो कंट्री है यूएस जो है, एक ये जो लड़का है यूएस, ये जो था इसकी सोच अलग थी और जो दूसरा था यूएसएसआर इसकी सोच अलग है। अब सोच सोच में इनके बीच में मतभेद हो गए। अब आप सोचोगे सोच अलग है और इसमें इतनी सी बात पे लड़ाई क्यों, तो आप ऐसा एक एग्जांपल ले सकते हो कि जनरेशन गैप होता है ना, कि भाई पेरेंट्स की सोच अलग होती है और हमारी सोच अलग है, तो उसकी वजह से थोड़ा बहुत मतभेद हो जाता है सिर्फ सोच को लेके, राइट, थिंकिंग को लेके। तो ऐसे ही इनके बीच में जनरेशन गैप तो नहीं था, बट ये एक छोटा सा एग्जांपल है कि ऐसे ही सोच को लेके, आइडियोलॉजी को लेके, थिंकिंग को लेके इनके बीच में थोड़ा मतभेद चल रहा था। सो यूएस क्या सोचता था कि जितने भी शॉप्स उसके अंदर आती हैं ना, वो सारी प्राइवेट सेक्टर में होनी चाहिए, शॉप्स, बिजनेस, फैक्ट्रीज, इंडस्ट्रीज सारी। यानी कि ये कैपिटलिज्म और लिबराइजेशन को बढ़ावा देता था। लिबराइजेशन, कैपिटलाइजेशन कि भाई जिसके पास पैसा है अपनी अपनी दुकानें, इंडस्ट्री, बिजनेस वगैरह खोल ले और कमाना शुरू कर दे, सिंपल सी बात है। लेकिन अब जो यूएसएसआर था इसकी सोच अलग थी। ये मानता था मिलजुल के काम करने के लिए, यानी कि ये कहता था कि सोशलिज्म होना चाहिए, कम्युनिज्म होना चाहिए, कम्युनलिज्म होना चाहिए, यानी कि distribution of income based on public ownership. Private sector ना होके पब्लिक सेक्टर होना चाहिए। जितनी भी कंपनीज वगैरह है वो सब गवर्नमेंट के अंडर आनी चाहिए। जैसे कि मान लीजिए ये एक फील्ड है और यहाँ पे कुछ तीन किसान हैं, ठीक है। सो ये किसकी फील्ड है? ये गवर्नमेंट की फील्ड है। तीनों किसान इसमें काम करेंगे और इसमें जो भी शेयर होगा वो हर किसी को बांटा जाएगा। सो ये मानता था यूएसएसआर। और पूरे वर्ल्ड में भी कुछ कंट्रीज़ ऐसी थी जो कि यूएस की तरह सोच रखती थी, कुछ कंट्रीज़ ऐसी थी जो कि यूएसएसआर की तरह सोच रखती थी। यानी कि कुछ कंट्रीज़ ऐसी थी जो कि प्राइवेटाइजेशन को बढ़ावा देती थी और कुछ कंट्री ऐसी थी जो कि सोशलिज्म, कम्युनलिज्म, इन सबको बढ़ावा देती थी। और कुछ कंट्री को इनसे कोई लेना देना था नहीं क्योंकि वो जस्ट अभी अभी आज़ाद हुई थी, ठीक है। उस बारे में हम बाद में बात करेंगे। लेकिन जो कंट्री कम्युनलिज्म को बढ़ावा देती थी उसमें से एक कंट्री थी क्यूबा। सो अब क्यूबा बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा इसमें, इसलिए इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। सो जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे है यूएसए और इसके पास में ही है क्यूबा। सो क्यूबा यूएसएसआर की कंपनी में था, यानी कि ये है यूएसएसआर, और यूएसएसआर और क्यूबा की काफ़ी अच्छी खासी जोड़ी थी, काफ़ी अच्छी खासी बनती थी, आप ऐसा मान सकते हैं, क्योंकि क्यूबा की भी वही विचारधारा थी, वही आइडियोलॉजी थी कि भाई सोशलिज्म था उसकी कंट्री में, इस वजह से। अब यूएसएसआर को थोड़ी सी टेंशन होने लगी कि भाई जो क्यूबा है और क्यूबा का जो प्रेसिडेंट है फिदेल कास्ट्रो, उसको ये हटा ना दे, यूएस उसको हटा ना दे, उसका तत्ता पलट ना कर दे और उसकी जगह यहाँ पे प्राइवेटाइजेशन ना डाल दे, क्योंकि भाई यूएस को तो अपनी फौजें बढ़ानी थी इस वजह से। सो यहाँ का जो लीडर था जिसका नाम था निकिता खुर्शेव, सो इसने क्या करा कि क्यूबा को एक रशियन बेस में बदल दिया। सो 1962 में इसने अपने यहाँ से न्यूक्लियर मिसाइल्स वेपन भेजे और यहाँ पे जाके बैठा दिए। अब जब यहाँ पे बैठा दिए, सो ये तो कॉमन सेंस सी बात है कि अगर इसने एक बटन दबाया तो सारे मिसाइल्स, क्योंकि इसके पास है, सब यहाँ चले जाएंगे और यूएस ख़त्म हो जाएगा, है ना। सो यूएसए के जो प्रेसिडेंट थे जॉन एफ कैनेडी, उनको ये बात पता चली कुछ तीन हफ्तों बाद कि भाई हमारे नीचे ही जो देश है उसके पास है मिसाइलें और उसने कभी भी हमारा काम तमाम कर देना है। सो इसने बोला यूएस ने कि भाई अब इस इनके लीडर्स से बात की, इनके प्रेसिडेंट से बात की कि ये जो मिसाइलें हैं इसको हटा दो यहाँ से, ये जितने भी न्यूक्लियर वेपन्स तुमने रखे हैं इन्हें हटा दो। और कैनेडी ने क्या करा कि यहाँ पे अपनी जो आर्मी है उसको भेज दिया ताकि जितनी भी यूएसएसआर की जो शिप्स आ रही है वो उसे ब्लॉक कर पाए, उसे रोक पाए कि वो क्यूबा में और ना जा पाए। सो ये तनाव इतना ज़्यादा बढ़ गया था कि इसको सब समझ रहे थे कि अब जो थर्ड वर्ल्ड वॉर है वो शुरू हो गई है, क्योंकि यूएसएसआर के पास भी बहुत ज़बरदस्त वेपन थे, न्यूक्लियर वेपन बहुत सही थे, और यूएस के पास भी। अगर यूएसएसआर ने यहाँ पे मिसाइलें छोड़ देते तो यूएस भी छोड़ देता और होता कुछ नहीं, ये देश भी तबाह हो जाता और ये देश भी तबाह हो जाता। सो इस टाइम को कहते हैं क्यूबन मिसाइल क्राइसिस।
लेकिन फिर इनके बीच में बातचीत हुई ताकि लड़ाई जो है, वॉर जो है वो ना हो पाए, और फिर सोवियत की जो शिप्स थी, यूएसएसआर की जो शिप्स थी, वो धीरे धीरे वापस चली गई। सो ये जो हाई पॉइंट था क्यूबन मिसाइल क्राइसिस का, इसको कहते हैं हम कोल्ड वॉर। इसका डेफिनेशन देख लीजिए। The Cold War refer to a competition, the tension and series of confrontation between United State and Soviet Union backed by their respective alliance. So alliance के बारे में हम थोड़ा और पढ़ेंगे, लेकिन अभी आप कोल्ड वॉर को समझ लीजिए। आपने न्यूज़ में भी देखा होगा, पहले तो बहुत ही ज़्यादा आती थी कि इस फलाना हीरोइन और इस हीरो के बीच में या इस हीरोइन के बीच में कोल्ड वॉर चल रही है। सो कोल्ड वॉर में ये नहीं होता कि वो डायरेक्टली एक दूसरे लड़ रहे हैं, एक दूसरे का गला दबा रहे हैं, ऐसा नहीं होता। बस ये होता है कि लड़ाई चलती है, इशारों इशारों में आप कह सकते हो ना, इनडायरेक्टली लड़ाई होती है। अब एक क्वेश्चन बन सकता है, difference between cold war and hot war. So आपकी बुक में एक टर्म है हॉट वॉर। हॉट वॉर होती है a full scale war between these two power, मतलब अगर लड़ाई हो जाती है ना एक्चुअल में हाथापाई वाली, वेपन्स वाली, तो वो हॉट वॉर में बदल जाती। सो, जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि कोल्ड वॉर बेसिकली ये मैटर नहीं था कि भाई किसके पास कितनी मिलिट्री है, किसके पास कितनी ज़्यादा शक्ति है, कितने ज़्यादा देश किस कंट्री को सपोर्ट कर रहे हैं। कोल्ड वॉर बेसिकली ये था कि भाई आइडियोलॉजी इन लोगों की अलग थी, अपनी अलग आइडियोलॉजी थी यूएस की और यूएसएसआर की अलग थी, और एक दूसरे के ऊपर दबाव डालते थे, एक दूसरे के ऊपर करते थे कि कौन सुप्रीम है, ये बात थी सब। अब जैसे स्कूल में लड़ाई होती है तो ऐसे ग्रुप से बन जाते हैं ना, सो ऐसे इनमें भी ग्रुप से बन गए। तो जो यूएस था, क्योंकि वो वेस्ट में पड़ता है तो उसको हम वेस्टर्न अलायंस कहते हैं, और जो सोवियत यूनियन है यानी कि यूएसएसआर है वो ईस्ट में पड़ता है तो उसे हम ईस्टर्न अलायंस कहते हैं। जो वेस्टर्न अलायंस है वो किसने हेड किया था? यूएस ने, और वो रिप्रेजेंट करता था आइडियोलॉजी, यानी कि एक ऐसी सोच जहाँ पे लिबरल डेमोक्रेसी हो, कैपिटलिज्म हो। और जो ईस्टर्न अलायंस था वो it was headed by Soviet Union. इसकी आइडियोलॉजी क्या थी? Socialism and communism. ये वर्ड कोल्ड वॉर ये बार बार आएगा, सो इस वजह से थोड़ा इसके बारे में और जान लेते हैं कि ये एक्चुअल में मुसीबत है क्या, ये जो टर्म है बार बार जो आएगा। सो थोड़ा हिस्ट्री देखते हैं। हमें मालूम है कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर 1914 से लेकर 1918 तक चली और सेकेंड वर्ल्ड वॉर 39 से लेकर 45 तक। तो इसमें दो ग्रुप थे, एक था एलाइड फोर्स और दूसरा था एक्सिस पावर। सो जो एलाइड के अंदर आते थे कुछ जो कंट्रीज़ थी वो थी यूएस, सोवियत यूनियन जिसे हम यूएसएसआर भी कहते हैं, Britain and France, ये चार थे। और जो एक्सिस पावर के अंदर आते थे वो थे Germany, Italy and Japan. So जब ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रही थी तो यूएस को चुल मची कि मुझे अपनी पावर दिखानी है और एंड भी करना है वॉर का। तो इस वजह से जापान की दो सिटीज़ हिरोशिमा एंड नागासाकी के ऊपर यूएस ने एटॉमिक बम गिरवा दिए। 1945 में कर दिया ये काम। हालांकि बहुत सारे जो क्रिटिक्स कहते हैं कि यूएस को ऐसा नहीं करना चाहिए था, क्योंकि जापान जो था it was about to surrender, मतलब वो अपने आप को सरेंडर करने ही वाला था और ये अननेसेसरी था ये बम का गिराना। और ये जो ये यूएस है ये इसने इसलिए ऐसा करा ताकि वो सोवियत यूनियन को भी एक तरह से बता दे कि एशिया में भी उसकी अच्छी खासी बातचीत है, क्योंकि सोवियत यूनियन एशिया के अंदर आता है। सो यूएस सोवियत यूनियन को बताना चाहता था, ऐसा लोग बाग मानते हैं कि बेटा एशिया में भी मेरी बहुत अच्छी बातचीत है। और वो पूरी दुनिया को ये बताना चाहता था कि उसके पास न्यूक्लियर वेपन है जिससे कितना ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हो सकता है, और हुआ भी। लेकिन यूएस के जो सपोर्टर्स हैं उनका कहना है कि जो बम गिरा है ये बिल्कुल सही था, नेसेसरी था, ताकि जो वॉर है इससे वो और जल्दी ख़त्म हो गई। अब क्या होता अगर ये ना गिराते तो जापान के कुछ सिपाही मरते, वहाँ के लोग की डेथ होती, कुछ लोग यूएस के जाते, तो इस वजह से इससे अच्छा कि उन्होंने बॉम्ब गिरा दिया ताकि यूएस के जो लोग हैं उनकी इतनी लाइफ्स बच गई, ऐसा यूएस के सपोर्टर्स का कहना था। सो, जब ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुई उसी टाइम शुरू हो गई कोल्ड वॉर, जिसमें पूरे दुनिया को पता चल गया कि जो टू सुपर पावर देश हैं उस टाइम के वो है यूएस और यूएसएसआर। और ये भी समझ में आ गया कि न्यूक्लियर वेपन का यूज़ करने से किसी भी कंट्री को कितना ज़्यादा भरपाई करनी पड़ सकती है। सो, एक इसमें टर्म आएगा द लॉजिक ऑफ डिटरेंस, ये आ सकता है वन मार्क क्वेश्चन में या थ्री मार्क्स में भी आ सकता है, इसमें एक दो और क्वेश्चन ऐड कर देंगे वो। सो, इसका मतलब है कि both sides have the capacity to retaliate against an attack. दोनों साइड के पास, दोनों कंट्रीज़ के पास इतनी ताकत थी कि वो अच्छा खासा अटैक कर पाएँ एक दूसरे के ऊपर, और उससे क्या होगा, इसकी वजह से to cause so much destruction that neither can afford to initiate war, कि इतना बुरी तरीके से डिस्ट्रक्शन हो जाएगा दोनों कंट्रीज़ में, क्योंकि एक भी कंट्री, अगर मान लीजिए यहाँ पे दो कंट्रीज़ है, अगर यूएस ने इसके ऊपर अटैक करा तो ये चुप नहीं बैठेगा, ये भी अटैक करेगा, तो होगा कुछ नहीं, बहुत गलत डिस्ट्रक्शन हो जाएगा दोनों कंट्रीज़ में। Thus, the Cold War, in spite of being an intense form of rivalry between the great power, तो हालांकि जो कोल्ड वॉर थी दुनिया के सबसे शक्तिशाली देशों के बीच में वो कोल्ड ही रही, हॉट या शूटिंग वॉर में नहीं बदल गई, क्योंकि लॉजिक ऑफ डिटरेंस की वजह से। सो, अब कोल्ड वॉर के बाद जो पूरी दुनिया थी वो दो ग्रुप में बट गई। The emergence of two power bloc. वो दो ग्रुप कौन से थे? एक तो था नाटो और दूसरा था वॉर्सो पैक्ट। सो कुछ लोग नाटो के मेंबर बन गए और कुछ लोग वॉर्सो पैक्ट के मेंबर बन गए, और कुछ लोग ऐसे थे जो कुछ कंट्रीज़ ऐसी थी जो किसी के भी मेंबर्स नहीं थे, तो वो हम बाद में देखेंगे। फ़िलहाल हम नाटो और वॉर्सो पैक्ट को देख लेते हैं कि ये है क्या। सो, वेस्ट की कंट्रीज़ ने एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई जिसका नाम था नाटो और उसकी फुल फॉर्म थी नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। ये एग्जिस्टेंस में आई थी अप्रैल 1949 में और इसके अंदर कुछ 12 कंट्रीज़ थी, जैसे कि आप देख ही रहे हैं कि ये जो येलो कलर है जितना भी मैप में वो सारे नाटो के मेंबर्स हैं, ये सारी कंट्रीज़ जो हैं। और इन्होंने बोल दिया कि भाई कोई भी इंसान, कोई भी कंट्री यूरोप या फिर नॉर्थ अमेरिका या फिर इनमें से कोई सी भी जो है येलो वाली जो है नाटो की कोई भी मेंबर कंट्री पे अटैक करेगा तो सब एक दूसरे की हेल्प करेंगी और सब मिलके लड़ेंगी। तो अब भाई नाटो आया तो यूएसएसआर तो चुप तो बैठने वाला था नहीं, तो यूएसएसआर ने भी अपना ग्रुप बना दिया। उसका ग्रुप का नाम था वॉर्सो पैक्ट। ये जो रेड कलर, जितने भी रेड कलर है यहाँ पे कंट्रीज़ में, वो थी वॉर्सो पैक्ट मेंबर की members. So of course obviously it was led by Soviet Union and ये बनी थी 1955 में। पहले कौन सी बनी है? नाटो बनी है 1949 में, और वॉर्सो पैक्ट कब बनी है? 1955 में। और इसका भी मेन प्रिंसिपल यही था कि नाटो ने कुछ हरकत करी तो वॉर्सो पैक्ट सब जितने भी हैं, जितने भी कंट्रीज़ हैं ये रेड कलर वाली, वो सब एक हो जाएंगी और सही से मुकाबला करेंगी। और ये जो कंट्रीज़ का एक मतलब हर कंट्री को अपने अपने ग्रुप में शामिल करना, सो इस पे सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ा यूरोप पे, बिकॉज़ यूरोप जो था उसको जो उसका वेस्ट वाला पार्ट था वो, अ, उसकी कंट्रीज़ जा जा के मिल रही थी नाटो से, और उसका जो ईस्ट वाला पार्ट था उसकी कंट्रीज़ जा जा के मिल रही थी वॉर्सो पैक्ट मेंबर्स के साथ। सो ये जो छोटे छोटे स्टेट्स हैं इनको क्यों इतनी वो मल-, हो रही है कि भाई हम इसमें घुसेंगे, यूएस और यूएसएसआर अपना लड़ रहे हैं, लड़ने दो, पर नहीं, इनको भी था। इन्होंने क्यों साथ दिया? क्योंकि इनको मिल रहा था प्रॉमिस कि उन्हें प्रोटेक्शन मिलेगा, उन्हें वेपन्स मिलेंगे, उन्हें इकोनॉमिक स्टेबिलिटी मिलेगी, इकोनॉमिक हेल्प मिलेगी, क्योंकि यूएस और यूएसएसआर बहुत ही, अ, शक्तिशाली देश थे।
तो जो होता है ना क्लास में, स्कूल में होता है कि भाई किसी या फिर नॉर्मली भी अगर कोई हम ऐसा कोई इंसान से जान पहचान होती है जो बहुत शक्तिशाली होता है, पावरफुल होता है, तो एक सही सी बन, बात बनी रहती है सोसाइटी में। सो बस वही है कि इनको एक प्रोटेक्शन मिल रही थी बड़े-बड़े देशों से। इसी के साथ हमें दो नई ऑर्गेनाइजेशन सुनने को मिलती हैं, मतलब ये बनी जिनके बारे में हमें पढ़ना पड़ेगा। सो एक थी सीटो, दूसरी थी CENTO. East and South East Asia and West Asia, Middle Asia, United State build an alliance system called the South East Asian Treaty Organisation, जिसकी शॉर्ट फॉर्म है सीटो। और सिर्फ पेपर में सिर्फ, अ, ये भी आ सकता है कि सीटो जो है उसकी फुल फॉर्म बताओ, तो आपको ये भी ध्यान रखना पड़ेगा कि South East Asian Treaty Organisation. दूसरी है सेंटो, इसकी फुल फॉर्म है सेंट्रल ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। सो इस टाइम पे एक और इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई थी और वो हुई थी नॉन अलाइंड मूवमेंट की, जिसको हम नाम कहते हैं। ये इस, इस ग्रुप में वो लोग थे जो न्यूली इंडिपेंडेंट कंट्रीज़ थी, जैसे कि इंडिया हो गया, ये सारी कंट्रीज़, श्रीलंका हो गया, ये सारी कंट्रीज़ जो थी वो नाम के अंदर थी। इनका एक अलग ही तरीका था कि भाई ना तो ये नाटो में है, ना ये वॉर्सो पैक्ट की मेंबर हैं, ये है नाम, इन्हें कोई मतलब नहीं, क्योंकि मतलब इसलिए नहीं है, मतलब इन, इनका बहुत बड़ा रोल था जो हम आगे डिस्कस करेंगे, बट इन्होंने अपना अलग से क्यों ग्रुप बनाया, क्योंकि इनका कहना था कि अभी अभी जस्ट इनको इंडिपेंडेंस मिली है और ये ऑलरेडी अपनी पावर्टी और बहुत सी, अ, दिक्कतें झेल रही हैं, तो अभी ये सिर्फ अपनी डेवलपमेंट पे पहले ध्यान देना चाहती हैं, इस वजह से। अभी हम नाम के बारे में और अच्छे से पढ़ेंगे। सो यूएस और यूएसएसआर दोनों के पास ही न्यूक्लियर वेपन्स वगैरह थे। सो इनको क्या पड़ी थी कि भाई ये जाएं और दूसरे जो छोटे-छोटे स्टेट्स हैं उनसे हेल्प मांगे। तो अब हम देखते हैं कि जो स्मॉलर स्टेट्स थे उन वो कैसे हेल्पफुल थे फॉर द सुपर पावर। सबसे पहला था vital resources such as oil and mineral. So तो स्मॉल कंट्रीज़ में ये रिसोर्सेज जैसे ऑयल हो गया, मिनरल हो गया, इनका एक्सेस मिल पा रहा था बड़ी-बड़ी कंट्रीज़ को। दूसरा है territory from where the super power could launch their weapon and troops. तो जैसे कि हमने पढ़ा था कि यहाँ पे था यूएस, यहाँ पे था क्यूबा। सो जब यूएसएसआर ने यहाँ पे अपने जो मिसाइल्स रखवा दी तो ईजीली वो यूएस पे अटैक कर पा रही थी। सो इस हालांकि क्यूबा छोटा देश था लेकिन यूएसएसआर की उसके साथ अच्छी खासी बातचीत थी, इस वजह से क्यूबा ने उसकी काफ़ी अच्छी सही मदद कर दी। तो इस वजह से मतलब एक ये भी रीज़न था कि भाई जो छोटे छोटे स्टेट्स हैं अगर वो पास होंगे यूएस के या यूएसएसआर के, सो ईजी हो जाएगा वेपन्स और ट्रूप्स को लॉन्च करना। थर्ड है location from where they could spy on each other, कि जैसे कि वही एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे यहाँ पे यूएस है, यहाँ पे क्यूबा है, सो ये वाले जो लोकेशन है और, और यूएसएसआर बहुत ज़्यादा दूर है, सो यहाँ से स्पाई करना बहुत मुश्किल है। सो यहाँ पे जो क्यूबा है वो ईजिली स्पाई कर सकता है, है ना, कि भाई साथ वाली जो दुश्मन कंट्री है वो करके आ रही है एक्चुअल में। देन है economic support in that many small allies together could help pay for military expensive. So अब लड़ाई होगी तो खर्चा तो हो गई मिलिट्री वगैरह का। सो ये जो स्मॉल अलाइज है, स्मॉल फ्रेंड्स हैं इनके जो बने हुए हैं, ये इनको मदद कर सकते हैं पैसे वैसे दे के। एंड देन लास्ट पॉइंट है they were also important for ideological reason, कि भाई इनकी जो आइडियोलॉजी थी वो भी सेम थी, जो नाटो में थे उनकी सबकी आइडियोलॉजी एक जैसी थी और जो वॉर्सो पैक्ट में थे उन सब की आइडियोलॉजी भी एक जैसी थी। तो होता है ना जिनकी सोच हमसे मिलती है उनसे दोस्ती अच्छी खासी हो जाती है, सो बस वही बात थी। कोल्ड वॉर के अलावा भी बहुत सारी लड़ाइयाँ लड़ी गई थी, जैसे कि कोरिया की वॉर 1950 से 1953, बर्लिन 58 से 62, और ये बर्लिन की जो है ये हम डिटेल में समझेंगे नेक्स्ट चैप्टर में। Congo the early 1960, Vietnam and Afghanistan. So अब हम पढ़ेंगे arenas of the cold war. इसका एक बहुत ही अच्छा खासा आपकी बुक में क्वेश्चन दे रखा है, क्वेश्चन नंबर 5। तो मैंने इसको आंसर के रूप में समझाने की कोशिश की है ताकि आपका एक आंसर भी बन जाए और आपको ये टॉपिक समझ में भी आ जाए। सो जो आपका क्वेश्चन है, आपकी बुक का ही क्वेश्चन है ये, the cold war produce an arms race as well as arms control. ये दो टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछ लेंगे आर्म्स कंट्रोल क्या है, आर्म्स रेस क्या है, जो अभी हम पढ़ेंगे। What were the reasons for both these developments, इनको बनाने का, ये आर्म रेस और आर्म कंट्रोल बनाने का रीज़न क्या था। सो, इसका आंसर कुछ ऐसे होगा, since the cold war did not eliminate rivalry between the two alliances. अब क्योंकि जो कोल्ड वॉर है उससे जो लड़ाई थी, दुश्मनी थी इन दो अलायंसेस के बीच में, यूएस और यूएसएसआर के बीच में, ख़त्म तो हुई नहीं थी। देयर वर, यहाँ की देयर की स्पेलिंग गलत हो गई, there were mutual suspicion between them, this led to arms.